हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पहाड़ी सना हुआ नींबू, जो कि पहाड़ों में काफ़ी ज़्यादा बनाया जाता है जाड़ों के टाइम पे और खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है धूप में बैठकर। मैंने यहाँ पे तीन तीन नींबू और कुछ फल लिए हैं, जैसे कि संतरा, अमरूद और सेब। यहाँ पे मैंने मूली और गाजर भी लिया है, जिससे कि काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अगर और फ्रूट्स हैं जैसे कि अनार तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे नींबू को अच्छे से छील लिया है। अब हम इसे इस तरीके से निकालेंगे। जितना बारीक हो सके उतना बारीक हम इसे निकालेंगे। सिर्फ नींबू नींबू लेंगे तो इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है खाने में। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसे छील लेना है। अब जो संतरा था वो भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब इसके आगे का हम प्रोसेस करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने भांग लिया है, जो कि पहाड़ों में काफ़ी ज़्यादा होता है। इसे भून लेंगे। उसके बाद मैंने इसे पीस लिया था। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा नमक और लाल मिर्च ली है, चीनी, दही और हरा धनिया और हरी मिर्च का थोड़ा पेस्ट बनाया है, जिससे कि काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। फ्रेंड्स, भांग के बिना तो नींबू अधूरा है, तो इसमें आप भांग ज़रूर ऐड करना। और मैंने यहाँ पे कुछ फ्रूट्स ऐड किए हैं, मैंने उन्हें भी बारीक बारीक काट लिया है, तो आप देख सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें दही ऐड करेंगे। फिर जो भांग पीसा था उसे भी ऐड करेंगे। जो मैंने भांग पीसा है मिक्सी में, मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया है, ये सिर्फ भुनी हुई भांग है, तो आप भी ऐसे ही बनाना। अब यहाँ पे हरा धनिया और हरी मिर्च का ये पेस्ट है, इसमें भी नमक ऐड नहीं किया है, हम नमक अलग से ऐड करेंगे। यहाँ पे चीनी, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा ऐड कीजिए, नहीं तो कम। इसमें गुड़ भी अच्छा लगता है, तो गुड़ था नहीं तो हमने इसमें चीनी ही ऐड कर दिया। अब स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च, जिससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। अब यहाँ से हम जो फ्रूट्स थे उन्हें ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, नींबू बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें थोड़ा हरा धनिया ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बनकर बिल्कुल तैयार है, काफ़ी टेस्टी। आप भी इस तरीके से बनाना तो खाने में काफ़ी अच्छा लगेगा। और अगर इस चैनल पे नए हैं तो friends, like, share and subscribe.